सो यस गाइस, तो हमें Shinsuke Nakamura versus Seth Rollins का वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए मेन इवेंट मैच देखने को मिलता है फास्ट लेन में। एंड ये मैच होता है last man standing match and absolutely कमाल का मैच था। मैं इसको 10 out of 10 stars rate करना चाहूँगा। कोई कमी ही नहीं थी इस मैच में, स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक ये मैच ब्रूटल था। कभी टेबल पे पटक रहे हैं, कभी अनाउंसर टेबल पे पटक रहे हैं, कभी शिंस्के नाकामुरा मिस्ट यूज़ कर रहे हैं, कभी किंग शाशा पड़ रहा है एंड कभी यहाँ पे स्टॉम्प यूज़ कर रहे हैं सेथ रॉलिंस। बट यहाँ पे फिर भी इन दोनों में से कोई भी हार मानने को तैयार ही नहीं होता है। भाई क्या कमाल का मैच था, क्राउड होली शिट के चैंट्स कर रहा होता है। एंड यहाँ पे एंडिंग की बात कर ले तो एंडिंग में लोग लड़ते लड़ते क्राउड के बीच में चले जाते हैं एंड सेथ रॉलिंस ने सबसे पहले तो पेडिग्री स्टॉम्प लगाया एंड उस पर भी शिंस्के नाकामुरा 10 काउंट से पहले खड़े हो जाते हैं। एंड एंड में क्या होता है, सेथ रॉलिंस ने पावर बॉम्ब दे दिया टेबल के ऊपर, टेबल टूट जाता है एंड यहाँ पे शिंस्के नाकामुरा खड़े होने की कोशिश कर रहे थे, 9 तक काउंट हो गया था, खड़े हो ही गए थे, बट उनका पैर स्लिप कर जाता है जिसकी वजह से वो नीचे गिर जाते हैं। एंड यहाँ पे सेथ रॉलिंस खड़े होते हैं और 10 काउंट्स हो जाता है एंड ऐसे करके सेथ रॉलिंस अपने वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप को रिटेन कर लेते हैं। भाई मुझे लगा ही था कि इस मैच में सेथ रॉलिंस हारने वाले हैं, शिंस्के नाकामुरा वर्ल्ड चैंपियन बन ही गए, बट यहाँ पे फिर भी यहाँ पे शिंस्के नाकामुरा इस मैच को नहीं जीते। बट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ही कमाल का मैच था एंड आप इस मैच को कितने स्टार्स रेट करना चाहोगे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो please don't forget to like this video and subscribe our channel. Thanks for watching this video.